वहीं धमतरी में बिरेझर चौकी अंतर्गत ग्राम भैंसा बोर्ड में हुए डबल मर्डर केस का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। दरअसल ग्राम भैंस बोर्ड में चटोर तिल्दा नवेरा के बारात पहुंचे थे। बारात स्वागत के बीच डांस को लेकर दो पक्षों में विवाद हुआ, जिसमें दो युवक की मौके पर मौत हो गई थी। पुलिस ने खुलासा करते हुए 5 आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है, जिसमें से 2 नाबालिग शामिल हैं। आरोपियों में दूल्हा और दुल्हन का भाई भी शामिल है। पुलिस ने सभी आरोपियों को पुलिस हिरासत में लेकर जेल भेज दिया है। धमतरी से वैभव चौधरी की रिपोर्ट।
भैंसबोड़ में एक बारात आई थी तिल्दा नेवरा गांव के छटौत से, उसी में मारपीट हुई थी और लास्ट में एक आदमी वहीं मृत पाया गया था। और थोड़ी देर बाद, कुछ दिन बाद एक व्यक्ति जो घायल हो गया था, एक विधि संघर्षरत बालक था, उसकी भी मृत्यु हो गई थी हॉस्पिटल में। तो डबल मर्डर केस काफ़ी उलझाऊ था, ऊपर से उसमें इलेक्शंस भी थे और मोदी जी की सभा भी हो रही थी, प्रधानमंत्री जी की, तो उसको लेकर काफ़ी हम लोग बिजी थे। उसके बाद भी इस मामले को निकाला गया है और इसमें कुल तीन लोग जो हैं वो आरोपी हैं, उधर से बाराती पक्ष से, घराती पक्ष से, और 3 लोग हैं घराती पक्ष से। इसमें 3 नाबालिग हैं और 3 बालिग। बारात में नाचने की बात को लेके पहले बारातियों ने चाकू निकाल के लहराना शुरू किया नाचते समय, इसका बारात में आए हुए कुछ घरातियों ने विरोध किया और फिर बार बार वो लोग बारातियों को उकसाने लगे, बाराती भी घरातियों को उकसाने लगे। उसी बात को लेके लड़की के घर के पास पहुंचने से पहले ही डीजे बंद हुआ, उसके बाद ये मारपीट शुरू हुई। जो आरोपी एक तो बाकी तो गांव वाले हैं, बाकी जो बारात में आए थे उसमें एक दुल्हन का होने वाला देवर था और बाकी उसके दोस्त थे। अभी सभी 18 साल से 20 साल के हैं, तो आपराधिक रिकॉर्ड का कोई अभी है नहीं, लेकिन इनसे बात करने पर समझ में आया कि लोग चाकू वाकू लेके अक्सर घूमते रहते हैं और दोनों ही गुट उसी टाइप के मिल गए तो आपस में ऐसी लड़ाई हो गई। ऐसा सुनने में आया है कई लोग दारू पीते हैं, 18 साल से कम के फिर भी दारू पीते हैं। और एक मृतक जो विधि संघर्षक बालक था उसके बारे में सुनने में आया है कि वो सूखा नशा और उसके अलावा स्टिंग में गोली मिला के, नाइट्रापाम वाम मिला के पीने का नशा करता था। शादी बारात चूंकि चली गई थी तो शादी नहीं हो पाई। अब उसके हिसाब से वो बारातियों के ऊपर है कि शादी कब करना है। इसमें दूल्हे का एक भाई है नरोत्तम ध्रुव, उसने चाकू चला।